Hi guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. आज हम बात करने वाले पर्टिकुलरली alok industry stock के बारे में, और इस स्टॉक में भी हम उसी बात पर फोकस करेंगे जिसमें हम स्टॉक के आगे के लेवल्स क्या देखने को मिलेंगे, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं क्योंकि अभी मार्केट काफ़ी प्रेशर में देखने को मिल रहा है और आज के लगभग सारे के सारे Shares जितने भी यहाँ पर हम ज़्यादा सा फोकस रखते हैं वो सभी के सभी Shares में हमें गिरावट होते हुए देखने मिल रही है। लेकिन इस बीच alok industry जैसे स्टॉक के अंदर तेजी बनते हुए देखने को मिल रही है, ये थोड़ी यहाँ पर आश्चर्यजनक बात हमें देखने को मिल रही है। लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं alok industry stock के अंदर ये जो आज की ट्रेडिंग देखने को मिली, इसमें कोई भी एक ऐसा खास आउटपुट या फिर एक जो न्यूज़ देखने को मिलती है या न्यूज़ के बेसिस पर स्टॉक के अंदर अप ट्रेंड चल रहा है, ऐसी कोई भी सिचुएशन स्टॉक के अंदर देखने को नहीं मिली। और जहाँ तक कि स्टॉक के ट्रेडिंग की पूरे डे की अगर हम बात की जाए तो स्टॉक का परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर देखने मिला, कंसोलिडेशन फिर उसके अंदर साथ ही साथ गिरावट भी देखने को मिली और फिर से स्टॉक यहाँ पर अपवर्ड मोमेंटम दिखाते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन आपको बताना चाहूँगी जब कभी मार्केट पूरे तरीके से प्रेशर में हो और आप सभी लोग जानते हैं कि alok industry stock ये फंडामेंटली कैसा स्टॉक है और वॉल्यूम के मामले में भी स्टॉक आज थोड़ा काफ़ी एक्टिव देखने मिला। और फंडामेंटली तो आप सभी लोग जानते हैं कंपनी के ऊपर कर्ज भी है और साथ ही साथ फंडामेंटल्स उतने स्ट्रांग नहीं है, तो इस बीच स्टॉक के अंदर ऐसी तेजी आपको एक खतरे की घंटी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। आज हमें भले ही तेजी देखने मिल रही हो लेकिन कल स्टॉक के अंदर आपको गिरावट देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर एक अच्छा खासा एक मौका देखने को मिल गया था alok industry stock के अंदर, जहाँ पर आप एग्जिट कर सकते थे, जो कि शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर चूज कर रहे थे। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो स्टॉक का यहाँ पर हम वन मंथ का परफॉर्मेंस देखेंगे तो आप वन मंथ के परफॉर्मेंस में देख सकते हैं यहाँ पे एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, लेकिन आप यहाँ पर रिटर्न देख सकते हैं तीन दिसंबर से लेकर सिक्स दिसंबर तक इन तीन दिनों में स्टॉक का रिटर्न कितना मिल रहा है, तो वो है सिर्फ वन पॉइंट सेवनटीन परसेंटेज तक का रिटर्न स्टॉक यहाँ पर प्रोवाइड करते हुए देखने को मिल रहा है। अब स्टॉक के अगर आप लॉन्ग टर्म की चार्ट की बात की जाए मैक्सिमम लेवल के, तो काफ़ी कंसोलिडेशंस के बाद, काफ़ी यहाँ पर जो लेवल से गुजरने के बाद स्टॉक के अंदर एक पीक पॉइंट हमें देखने को मिलता है और वहाँ से स्टॉक बाद में रैपिडली बहुत ही जल्द यहाँ पर गिरावट भी दिखाने लगता है। तो बहुत से इन्वेस्टर्स यहाँ पर इस पॉइंट का इंतजार करते हुए बैठने देखो, देखने को मिल रहे हैं और स्टॉक के अंदर कंसोलिडेशंस कंटिन्यू यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है और, और भी स्टॉक की मोमेंटम यहाँ पर नीचे की ओर ही हमें देखने को मिल रही है। स्टॉक लगातार यहाँ पर ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी टू के बीच में ही वैरी होते हुए हमें देखने को मिलता है। अगर इस बीच वॉल्यूम की बात की जाए तो स्टॉक का आज का वॉल्यूम वन करोड़ रुपीस के करीब का देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले कुछ दिनों में सिक्सटी फाइव लाख, सिक्सटी फाइव लाख और सिक्सटी नाइन लाख का देखने को मिला था, यानी कि लाख से डायरेक्ट करोड़ की ओर यहाँ पर मुड़ते हुए स्टॉक का वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। इस बीच अगर स्टॉक के हम सेल्स की बात की जाए तो आपको बताना चाहूँगी जून two thousand twenty one and सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में अगर सेल्स की बात की जाए तो one thousand two hundred twenty three crore रुपये से उसकी सेल बढ़कर 1873 करोड़ रुपीस की हमें देखने मिली। टोटल इनकम भी यहाँ पर इंक्रीज होते हुए हमें देखने को मिल रही है। ये करंटली रिजल्ट्स के ऊपर की बातें आपको बता रही हूँ। इस बीच अगर आपको इनकी शेयर होल्डिंग पैटर्न पे फोकस किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रोमोटर्स की होल्डिंग अनचेंज है, 75% तक का स्टेक है, जो कि काफ़ी मैक्सिमम लेवल का स्टेक यहाँ पर है। और जो यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर्स है उनकी होल्डिंग आप देख सकते हैं 1.3% तक की थी और वो बढ़कर 1.39% तक की देखने मिल रही है। और बाकी की किसी भी इसमें अंदर हमें कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। तो ये इनका था शेयर होल्डिंग पैटर्न, जो कि थोड़ा कहीं ना कहीं स्ट्रांग हमें देखने को मिल रहा है। स्टॉक के अगर हम एनएसई के वेबसाइट पर जाकर देखेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक के अंदर 33.91% तक की डिलीवरी उठाई जा रही है। स्टॉक के अंदर आज बाइंग का जो सीजन वो देखने को मिला, बाइंग प्राइस भी देख सकते हैं 21.45 के प्राइस पर लोग बाय कर रहे हैं, जबकि इसका प्रीवियस क्लोजिंग देख सकते हैं 21.45 का ही था। लो यहाँ पर 20.90 तक चला गया था स्टॉक और उसकी बाइंग यहाँ पर 21.45 पर चल रही है। यानी कि आप देख सकते हैं अब भी स्टॉक, स्टॉक यहाँ पर लोअर ट्रेंड आपको दिखा सकता है। तो यहाँ पर एक अलर्टिंग मोड आपको देखने मिलेगा, तो आप इसके अंदर ना बाइंग करें और ना ही स्टॉक के अंदर से आप यहाँ पर लगातार बाय करते रहे, क्योंकि बहुत से लोग यहाँ पर स्टॉक के अंदर एक अप ट्रेंड मोमेंटम दिखेगा बोल के यहाँ पर लगातार इसके अंदर एवरी डिप्स पर यहाँ पर बाय करते हुए देखने को मिलते हैं, तो कहीं ना कहीं फंस जाते हैं। तो ऐसे स्टॉक से आपको अवॉइड रहना चाहिए, क्योंकि अभी एक अलर्ट सिचुएशन स्टॉक के अंदर फिलहाल के टाइम में हमें देखने को मिल रही है। So I hope so Alok industry इस स्टॉक के रिलेटेड जो मैं पॉइंट ऑफ व्यू आपको बताना चाहती थी वो आप समझ चुके होंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना और कोई भी अगर आपको डाउट हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना। So thank you so much.